हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई थिंक आप लोग अच्छे होंगे। और मैं आज बहुत ही बढ़िया चीज़ लेके आई हूँ जो कि हेल्थ के लिए बहुत ही बेटर है। और ये आप जैसे कि देख सकते हैं, ये मैंने आज हम एक churan बनाने जा रहे हैं जिसके लिए हमको क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए ये आप देख रहे हैं। केवल ओनली फाइव इंग्रेडिएंट्स चाहिए। और ये churan गैस, एसिडिटी, खट्टी डकारें या जैसे भी पेट में प्रॉब्लम हो, उसको खाने, खाना जैसे डाइजेस्ट नहीं होता है आपका अच्छे से, तो ये बहुत अच्छे से काम करता है। और मैंने ये बनाया है तो ट्राई भी किया है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट इसका आता है। और जिस इसके लिए हमको क्या क्या चाहिए, ये हमने जीरा ले लिया है थ्री स्पून, और ये मैंने सौंफ ली है थ्री स्पून, और ये मैंने अजवाइन ली है थ्री स्पून, और ये मैंने काला नमक लिया है, ये आप देख सकते हैं इधर काला नमक है। और ये चारों, ये आधी चम्मच हींग मैंने ली है, और ये देखिए मैंने काला नमक लिया हुआ है वन टेबल स्पून, और ये, ये अजवाइन और जीरा सौंफ ये हमारे थ्री थ्री स्पून होंगे। आप डबल भी कर सकते हैं इसका, मैंने जितना आपको बताया है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हम रोस्ट कर लेंगे। बस बहुत ही इजी है इसको बनाने में, और हेल्थ के लिए मैंने जैसे कि आपको बताया बहुत ही बेटर है। और चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये मैं अजवाइन रोस्ट करने जा रही हूँ। और ज़्यादा गाइस नहीं, आपको हल्का सा रोस्ट करना है, एक कड़कड़ की आवाज़ आने लगेगी बस उसी। ये देखिए ये हल्का लाल भी हो गया है, अच्छे से भुन गया है। और ये मैंने जीरा ले लिया है, इनको भी हमको रोस्ट करना है। ये सब चटकने की आवाज़ आएगी, बस इसको हटा लेना है। गैस की फ्लेम मैंने स्लो ही रखी है। इसी तरह हम सौंफ भी रोस्ट कर लेंगे। और ये देखिए हमारे जीरे रोस्ट हो गए हैं। और गाइस मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे कि गैस, एसिडिटी, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम लोग को बहुत प्रॉब्लम पहुँचा पहुँचाती हैं। और गैस की वजह से क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं बॉडी पे।
उसके बारे में तो एक पूरी स्टोरी है मेरे पास। आप ये देखिए मैंने सौंफ भी भून ली है। ये मैं अब इसको, ये देखिए मैंने हींग डाल दी है। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे, अच्छे से पीस लेंगे। इसको महीनी पीसना है क्योंकि आप इसको जब लेंगे तो फंसे ना गले में आपके। तो अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। और गाइस इसको हमको कैसे लेना है वो मैं अभी आपको बता रही हूँ। और ये हम, ये गाइस ये हमारा churan रेडी। गाइस ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। आप ऐसे भी चट करके खा सकते हैं, बट खाने के बाद आप इसको नाइट में हाफ़ टेबल स्पून ले लीजिए, सादे या गर्म पानी से आप इसको ले सकते हैं। कोल्ड वाटर मत लीजिएगा, नॉर्मल सादा पानी ले लीजिए या कोल्ड वाटर ले लीजिए। और ये रेडी हमारा churan. तो आप इवनिंग में ले लीजिए या मॉर्निंग में लीजिए। वैसे मेरे ख्याल से तो ये रेडी हमारा churan. आप इसको नाइट में लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि रात में हमारा खाना डाइजेस्ट अच्छे से नहीं होता है, जिसके लिए बहुत बेटर है। और जैस, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी एक स्टोरी है, गैस से हमको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, मैंने आपको बताया था अभी। आ, मेरी लाइफ में बहुत ही बड़ी चीज़ हुई थी जो कि ईश्वर की कृपा से टल गई। और गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और स्टोरी के बारे में अगर आप कमेंट करके मुझसे पूछ रहे हैं तो पूछेंगे तो मैं आपको बताऊंगी। और ऐसे आप कंटेनर में किसी चीज़ में इसको कवर करके रख दीजिए। खाने के समय आप नाइट नाइट में इसको हाफ टेबल स्पून स्पून जिसको भी प्रॉब्लम हो आप ऐसे भी दे सकते हैं। Thank you watching my video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।